नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है प्राइम टीवी पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं Prime Debate. मैं हूं नितिन कुमार। देश में राष्ट्रपति चुनाव को लेकर के बिगुल बज चुका है, लड़ाई शुरू हो चुकी है और लगभग दोनों ही प्रत्याशियों और उनके समर्थकों के बीच अब जनता का भरोसा जीतने से लेकर के जनता के भरोसे को पाने का जो प्लान है वो भी लगभग तैयार हो चुका है। अगर प्रत्याशियों की बात की जाए तो दो प्रमुख प्रत्याशी इस वक्त राष्ट्रपति चुनाव के लिए मैदान में हैं। पहले एनडीए के प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू और दूसरे जो बाकी विपक्षी दल हैं उन सबके प्रत्याशी यशवंत सिन्हा। यशवंत सिन्हा कल राजधानी लखनऊ में थे, क्योंकि अब प्रमुख केंद्र उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश की राजनीति और उत्तर प्रदेश में वोट को कैसे अपने पाले में खींचना है, ये दोनों ही आप प्रत्याशियों के लिए बहुत अहम है। कल यशवंत सिन्हा राजधानी लखनऊ में थे। अखिलेश यादव, जयंत चौधरी के साथ उन्होंने मुलाकात की, बैठक की, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीटिंग की, रात में डिनर किया। और आज एनडीए की जो उम्मीदवार हैं द्रौपदी मुर्मू, वो राजधानी लखनऊ में हैं। वो एनडीए के जो गठबंधन के साथी हैं उनके साथ बैठक कर रही हैं, उनके वोट पर चर्चा कर रही हैं और किस तरह से वो काम करेंगी जीतने के बाद, ये विचार विमर्श चल रहा है। ये दोनों ही प्रत्याशी अगर नजर से देखा जाए तो दोनों ने ही राजनीति में काफी बेहतर काम किया है और इसी वजह से इन दोनों को प्रत्याशी के रूप में, वो भी राष्ट्रपति के प्रत्याशी के रूप में घोषित किया गया है, दोनों ही के राजनीतिक दलों या फिर उनके गठबंधन के साथियों की तरफ से। यशवंत सिन्हा पूर्व आईएएस अधिकारी रह चुके हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कैबिनेट के मंत्री भी रह चुके हैं, बीजेपी के सीनियर लीडर रहे हैं, बीजेपी से नाराज होकर के बीजेपी से अलग हुए, टीएमसी में गए और इस वक्त वो गठबंधन के प्रत्याशी हैं, राष्ट्रपति के रूप में राष्ट्रपति के प्रत्याशी हैं। और दूसरी तरफ द्रौपदी मुर्मू हैं जो कि कई सारे प्रमुख ओहदों पर बैठ चुकी हैं, कई सारा राजनीतिक सफर उन्होंने तय किया है, लंबा राजनीतिक सफर उन्होंने तय किया है। और ये कहा जाता है कि अगर द्रौपदी मुर्मू इस कुर्सी पर, राष्ट्रपति की कुर्सी पर बैठती हैं तो दलितों और शोषितों के लिए कहीं ना कहीं बड़े पैमाने पर काम किया जाएगा, वो बड़े फैसले ले सकती हैं। हालांकि इसके पहले भी 5 साल रामनाथ कोविंद देश के राष्ट्रपति रहे हैं, कितना काम हुआ, कितनी बेहतरी हुई, इस पर भी हम इस डिबेट के जरिए चर्चा करेंगे, विचार विमर्श करेंगे। लेकिन आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के नजरिए से कि उत्तर प्रदेश में ये जो राष्ट्रपति का चुनाव है और उत्तर प्रदेश के राजनीति के नजरिए से ये राष्ट्रपति का चुनाव कितना अहम हो जाता है। अगर इस वक्त हम अभी के हालात या अभी के मौजूदा समय की बात करें तो द्रौपदी मुर्मू और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, बीजेपी और बीजेपी के जो गठबंधन के साथी उत्तर प्रदेश में हैं, केंद्र में हैं, जो उत्तर प्रदेश में जिनके विधायक हैं, उनके साथ राजधानी लखनऊ में लोक भवन में बैठक हो रही है, मीटिंग हो रही है और वहां पर चर्चा विचार विमर्श हो रहा है। थोड़ी देर पहले राजधानी लखनऊ द्रौपदी मुर्मू आई थी, वो लोक भवन गई, वहां पर उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी की प्रतिमा पर माल्यार्पण भी किया और उसके बाद अब ये मीटिंग जो है वो इस वक्त लोक भवन में चल रही है।
और कल यशवंत सिन्हा राजधानी लखनऊ में थे, अखिलेश यादव, जयंत चौधरी के साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने साफ तौर पर इस चीज़ का जिक्र किया कि कहीं ना कहीं लोकतंत्र खतरे में है और इस लोकतंत्र को बचाने के लिए मैं राष्ट्रपति का चुनाव लड़ रहा हूं, मैं जीतता हूं तो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश के साथ साथ देश में जनता के हित के लिए काम किया जाएगा, लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई को और सही तरीके से लड़ा जाएगा। लेकिन अगर उत्तर प्रदेश के नजरिए से इस चुनाव को देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में विधायकों की संख्या को लेकर अगर हम बात करें या फिर विधायकों के वोट की संख्या को लेकर के हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में 403 विधायक हैं और प्रत्येक विधायक का जो एक वोट है, एक विधायक का एक जो वोट है, उस वोट की संख्या 208 है। इस मुकाबले 403 विधायकों के नजरिए से देखेंगे तो करीब ये 83,000 से ज्यादा हो जाता है। वहीं अगर सांसदों की संख्या अगर हम देखें तो उत्तर प्रदेश में 80 सांसद हैं। एक सांसद का जो वोट है वो 708 काउंट किया जाएगा और उस अनुसार ये भी कहीं ना कहीं बड़े पैमाने पर हो जाता है। ऐसे में उत्तर प्रदेश में दोनों ही प्रत्याशियों में ज्यादा फायदा किसे मिलेगा? यशवंत सिन्हा पुराने भाजपाई रहे हैं। विपक्ष में अगर हम देखें उत्तर प्रदेश में तो 2017 का जो राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था उस मुकाबले इस बार का जो ये राष्ट्रपति का चुनाव है ये काफी आसान नहीं है भारतीय जनता पार्टी के लिए या फिर उनके सहयोगी दलों के लिए या फिर उनके प्रत्याशी के लिए, क्योंकि 2017 में वो उत्तर प्रदेश से जितना वोट लेकर के गए थे इस बार उतने वोट वो नहीं ले जा पाएंगे, क्योंकि 2017 में जो विपक्षी दल था वो बहुत ज्यादा सीटों के साथ उत्तर प्रदेश में नहीं था, 50-55 उनकी संख्या थी। लेकिन इस बार समाजवादी पार्टी उनके अलायंस के साथ 125 विधायक हैं, इसके अलावा बसपा का एक विधायक और कांग्रेस के भी 2 विधायक हैं। तो ये सब मिलाकर के कहीं ना, हालांकि बसपा के विधायक ने या बसपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती ने साफ तौर पर इस चीज का जिक्र किया है कि वो एनडीए के प्रत्याशी को सपोर्ट करेंगे, लेकिन अभी चुनाव में थोड़ा समय बचा हुआ है तो ये अभी पूरी तरह से क्लियर नहीं है। हालांकि एक चीज ये भी है कि समाजवादी पार्टी की जो 125 विधायक हैं उनमें से 7 विधायक जो ओम प्रकाश राजभर के हैं उनका भी वोट किधर पड़ेगा ये भी अभी कंफर्म नहीं हो पाया है, क्योंकि कल की जो बैठक हुई थी उसमें ओम प्रकाश राजभर को न्योता नहीं दिया गया था, वो नाराज चल रहे हैं। वहीं अगर सांसदों की संख्या देखी जाए तो उत्तर प्रदेश में बीजेपी के पास ज्यादा सांसद हैं। ऐसे में जो बड़ा हिस्सा सांसदों का उत्तर प्रदेश से जाएगा वो भी बीजेपी या उनके एनडीए के जो प्रत्याशी हैं उनके खाते में जाएगा। तो उत्तर प्रदेश में कहीं ना कहीं ज्यादा संभावनाएं जो हैं वो एनडीए के प्रत्याशी को मिलती हुई दिख रही हैं। ऐसे में जो विपक्ष के प्रत्याशी हैं यशवंत सिन्हा या फिर विपक्ष या समाजवादी पार्टी या उनके अलायंस के जो नेता हैं, विधायक हैं, वो किस तरह से इस चुनाव को मजबूती से लड़ रहे हैं, क्या कोई अंदर रणनीति चल रही है और क्या आगे हो सकता है, इन सब विषयों पर हम चर्चा करेंगे और ये चुनाव कितना महत्वपूर्ण होने वाला है इसको लेकर के भी विचार विमर्श किया जाएगा। कुछ बयान सुनिए, उसके बाद मैं इस डिबेट को शुरू करता हूं।
अटल बिहारी वाजपेयी जब प्रधानमंत्री थे, अब्दुल कलाम को उन्होंने लाया, संपूर्ण देश ने स्वीकार किया। आदरणीय मोदी जी उत्तर प्रदेश के ही एक दलित परिवार अनुसूचित समाज से रामनाथ कोविंद जी को लाया। उन्होंने अपना पूरा 5 साल बिना विवाद के एक सार्थक नेतृत्व उन्होंने दिया और एक संदेश दिया देश के अंदर। उसी तरह पंक्ति के अंतिम व्यक्ति को, ऐसे आदिवासी को आज लाकर राष्ट्रपति के पद पर और पूरा देश स्वीकार किया है। इसलिए सभी पार्टियों का आह्वान माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आदरणीय मोदी जी को बधाई देना चाहिए। सभी दल को तोड़कर ये ऐसा नेतृत्व है। श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी ऐसी नेतृत्व है। आप उनका संघर्ष देखा होगा, उनकी ईमानदारी। आज भी घर में झाड़ू अपने हाथ से लगाती हैं, सोमवार को भोलेनाथ के मंदिर में झाड़ू लगाती हैं, जो एक सामाजिक उनका और उनका पूरा जीवन तपस्या का तप का है।
बड़ी से बड़ी घटना हो जाती है, प्रधानमंत्री जी जो अक्सर अपने मन की बात करते हैं, उन घटनाओं पर चुप रह जाते हैं, कुछ नहीं बोलते हैं। हम लोग ऐसा महसूस करते हैं कि देश का प्रधानमंत्री अगर इन सब घटनाओं पर बोले, अपनी बात रखे, तो उसका असर पड़ेगा मामले को शांत करने में। ये राष्ट्रपति का चुनाव बहुत असाधारण परिस्थिति में हो रहा है। तो मेरा मतलब यही था कि जो भी व्यक्ति, और दो ही व्यक्ति हैं आमने सामने, जो भी व्यक्ति राष्ट्रपति भवन में जाएगा उसको मोर देन एवर अपने कर्तव्यों का निर्वहन करना पड़ेगा। संविधान में राष्ट्रपति के जो कर्तव्य हैं उसका निर्वहन करना पड़ेगा। हम सब जानते हैं कि the President of India is supposed to function on the aid and advice of the Council of Ministers, लेकिन उसके पास और बहुत सारी शक्तियां हैं जो उस पद की गरिमा से उसको मिलती है।
इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जो मेहमान है वो सभी जुड़ गए हैं। अश्विनी शाही साहब हमारे साथ बीजेपी से जुड़े हुए हैं, नितिन सिंह यादव हमारे साथ समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं, दयाराम भार्गव हमारे साथ सुभाषपा से जुड़े हुए हैं, विनय पटेल आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए हैं और दलित चिंतक के रूप में आरबी रावत साहब हमारे साथ जुड़े हैं। आप सभी मेहमानों का आज की इस डिबेट में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं शाही साहब आप ही के पास आना चाहूँगा, क्योंकि आपकी जो एनडीए की प्रत्याशी हैं वो राजधानी लखनऊ में हैं आज। 2017 के मुकाबले अगर 2019 का ये राष्ट्रपति का चुनाव देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में आपको क्या लगता है कि विपक्ष मजबूत है या फिर विपक्ष के वोट बैंक में भी आप लोग सेंधमारी कर ले जाएंगे? जितना परसेंटेज, जितना हिस्सा 2017 के चुनाव में आप लोग पाए थे या अपने प्रत्याशी को आपने दिलाया था, रामनाथ कोविंद जी जो जीत करके आए थे, क्या इस बार भी है ऐसा कुछ या थोड़ा कठिन है, थोड़ा टफ है?
देखिए नितिन जी, कठिन का और उसका सवाल यहाँ पर इसलिए नहीं आता है कि समाजवादी पार्टी सामने दिख रहा है किस तरीके से उनके यहाँ टकराव चल रहा है, चाचा साथ नहीं, किस तरीके से ओम प्रकाश जी आज हमको लग रहा है कि आज मीटिंग जो कर रहे हैं उसमें उन्होंने फैसला ही ले लिया है कि इनके खिलाफ ही वोट करना है, समाजवादी पार्टी के खिलाफ वोट करना है।
जी,
उन्होंने स्पष्ट बोला भी है कि हमको सोचना पड़ेगा कि हम किसको वोट दें। जब समाजवादी पार्टी जो हमारी यहाँ की उत्तर प्रदेश की प्रमुख विपक्षी दल है वो प्रमुख विपक्षी दल ये गठबंधन धर्म का निर्वहन ही नहीं कर रहा है, तो ये तो कहीं ना कहीं बिखराव होगा।
जी,
जब बिखराव होगा तो एक दलित जो है, जो प्रत्याशी एनडीए ने दिया हुआ है देश को, तो सब लोग उधर जाएंगे। और वैसे भी हमारे पास पूरे देश का अगर मिलाकर देखा जाए नितिन जी, तो 10 लाख लगभग 79,000 79,000 के आसपास वोट चाहिए पूरा है, उसका आधा वोट चाहिए राष्ट्रपति बनाने के लिए। 5,40,000 के आसपास हमको वोट चाहिए, जिसमें द्रौपदी जी और राष्ट्रपति बन जाएंगी। हमारे पास इस समय लगभग 4 लाख 5 लाख के आसपास वोट है हमारे पास। हमको बीजू जनता दल का भी समर्थन मिल,
लेकिन अखिलेश जी कह रहे थे शाही साहब कल कि 52% जो विपक्ष है देश का, वो कहीं ना कहीं यशवंत सिन्हा को अगर वोट करता है तो बीजेपी या फिर गठबंधन के जो उनके प्रत्याशी हैं उनका कुछ नहीं होने वाला।
देखिए मैं वही 52% उन्होंने क्या कहा, अगर करता है अगर लगा दिया उन्होंने, मैंने तो वोट का परसेंटेज बता दिया आपको।
जी, हाँ, हाँ,
ये एनडीए के वोट हैं जो अभी हमारे पास लगभग 4,98,000 है, 43,000 वोटों की हमारे पास कमी है, इसको भी हम मानते हैं, ये तो वोट पूरा गिना हुआ है। लेकिन 31,000 वोट से ज्यादा वोट बीजू जनता दल ने कह दिया कि हम द्रौपदी मुर्मू को दे रहे हैं।
जी,
झारखंड से उनको जो है वो राज्यपाल रही है, निर्विवादित राज्यपाल रही हैं, झारखंड से इन्हीं लोगों के उसी 52% में से सेध लग रही है तो कहाँ जाएंगे?
जी, अच्छा, उत्तर प्रदेश के नजरिए से अगर पूछें शाही साहब, क्योंकि ओम प्रकाश राजभर जी का भी कुछ क्लियर नहीं है, क्या आप उनसे कोई बातचीत करेंगे, उनसे कहेंगे कि भैया कुछ सहयोग कर दो, इसमें कोई अपील करेंगे?
जी
आम आदमी पार्टी ने भी अभी तक कुछ क्लियर नहीं किया है, दो जगहों पर उनकी सरकार है, उनसे भी कोई अपील आप करना चाहेंगे?
देखिए, अभी सबसे बड़ी बात है कि ये चुनाव कोई भी हो, सबसे लोग मिलते हैं, मिलना चाहिए और अपील करना चाहिए। कुछ अंतरात्मा की आवाज पर लोग आएंगे। जैसे एक अंतरात्मा की आवाज कहाँ जगी है वो भी बता दे रहा हूँ, बंगाल में जग चुकी है।
अच्छा,
बंगाल में अंतरात्मा की आवाज जग चुकी है, वो भी ममता बनर्जी की अंतरात्मा जगी हुई है। ये देखिएगा, चूंकि लोग इसमें अपने फायदे को देखते हैं, हमने कोई वहां पर कुछ नहीं किया। लेकिन आपको बताता हूं, द्रौपदी जी जो हैं ये संथाली हैं, और ममता बनर्जी अपना आने वाला चुनाव देख रही है कि हम अगर विरोध किए तो हमारा फिर जो है भारतीय जनता पार्टी की तरफ वोट चला जाएगा। वो संथाल के लोग जिसमें ज्यादा वोट है, ममता बनर्जी अभी जब जसवंत सिन्हा के नाम की अपील भी नहीं किया उन्होंने, जसवंत सिन्हा वहां गए भी नहीं, ये देखने को मिल रहा है।
जी। जी
तो अखिलेश जी का बयान तो पहले धाराशायी हो जा रहा है।
ठीक है।
और रही ओम प्रकाश जी की बात उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में, तो मैं कह रहा हूं कि ये चुनाव है, चुनाव में विरोधियों से भी वोट मांगा जाता है, पक्ष तो हमारे साथ है ही है। तो द्रौपदी जी के लिए वोट जो है, जो देना चाहे अपने दिल की आवाज पर, देश के लिए एक पहला प्रथम आदिवासी और महिला राष्ट्रपति चुनी जाए जो निर्विवाद रूप से राज्यपाल रही हैं, तो ये अच्छी चीज है और सबको आना चाहिए।
ठीक है सर, ठीक है। ठीक
मेरे हिसाब से तो सबको आना चाहिए।
ठीक है सर, मैं आता हूँ आपके पास। नितिन सिंह यादव हमारे साथ सपा से हैं। नितिन जी, शाही साहब के बयान आपने सुना, आपने कहा कि समाजवादी पार्टी के जो उनके सहयोगी दल हैं या फिर उनके परिवार के ही लोग हैं वो उनके साथ नहीं है, तो कैसे उत्तर प्रदेश में विपक्ष का बड़ा पैमाना या विपक्ष के ज़्यादातर वोट जो हैं वो यशवंत सिन्हा को मिलेंगे?
कौन नहीं साथ है? देखिए, ये तो लोकतंत्र में चुनाव है और चुनाव व्यक्ति के जैसा भी कह रहे थे साई जी पूरी, हालांकि उनकी ठीक से आवाज नहीं आ रही थी कि अंतरात्मा की आवाज से वोट पड़ेगा। देखिए, एक चीज नितिन जी ये समझ लीजिए कि अंतरात्मा की आवाज हमेशा सत्ता के तरफ से आती है, क्योंकि वहां सत्ता के खिलाफ कोई बोल नहीं पा रहा होता है।
जी। हाँ। हाँ।
विपक्ष तो खुल करके बोल रहा है, जो समर्थन देने जा रहा है मुर्मू जी को, वो तो झंडा उठा करके और नाच कूद करके खुशी खुशी जा रहा है, क्योंकि उसको सत्ता के साथ रहना है। हमेशा जिसको सत्ता का भय होता है, जो खुल करके नहीं बोल पाता है, वही कहीं ना कहीं अंतरात्मा की आवाज से चुपके से जाकर के वोट डालता है।
ये कह रहे हैं शाही साहब कि ओम प्रकाश राजभर से लगभग लगभग उनका तय है कि वो भी वोट देंगे, ममता बनर्जी भी का भी मन बना हुआ है।
और अब उनका पक्ष दयाराम भाई बैठे हैं, वो अभी अपनी बात खुद ही अपनी पार्टी का पक्ष
हाँ
पार्टी का पक्ष रखेंगे।
जी।
देखिए, हम लोग एक पार्टी है और उनकी अपनी पार्टी है, हमारी अपनी पार्टी है।
हाँ।
हम लोग कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर कुछ मुद्दों पर हम लोग सहमति बना करके समझौता करते हैं, लेकिन पार्टी की अपनी अपनी विचारधारा भी तो होती है।
हाँ।
तो सुभाषपा के हमारे साथी बैठे हैं, वो उनकी पार्टी का पक्ष क्या है और हमारे राजभर जी का पक्ष क्या है, वो अभी बेहतर अपने तरीके से बता देंगे।
हाँ।
हम लोग तो ये जानते हैं कि ये वैचारिक स्तर का चुनाव है और विचारधारा, चूंकि जो विपक्ष की विचारधारा है, जो भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगियों की विचारधारा के खिलाफ है, वो निश्चित रूप से विपक्ष के कैंडिडेट को और श्री
नहीं तो एक चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा, शाही साहब भी इस चीज के लिए कह रहे थे कि दलित आदिवासी महिला जो कि राज्यपाल भी रह चुकी हैं उनको प्रत्याशी बनाया है, उनको जिताने में या फिर उनका सहयोग करने में आप लोगों ने क्यों हामी नहीं भरी, क्यों आप लोगों को नहीं लगता है कि हाँ इनको राष्ट्रपति बनाया जाए?
क्या कोई इसलिए राष्ट्रपति बनना चाहिए कि वो दलित है या आदिवासी है या पिछड़ा है या अगड़ा है? अरे राष्ट्रपति वो होगा जो कम से कम देश के संविधान की रक्षा करने की स्थिति में हो, जो कुछ बोल सकता हो, जो वैचारिक। क्या इस देश में जसवंत सिन्हा जैसा व्यक्ति जो इतने विद्वान रहे, IAS रहे, तमाम केंद्रीय मंत्री रहे, और उनमें कौन सी कमी है? सिर्फ इसलिए हम राष्ट्रपति के कैंडिडेट को वोट देते हैं कि वो दलित या आदिवासी क्षेत्र से आती है। अरे बहुत सारे आदिवासी क्षेत्र हैं, वो गवर्नर रही हैं, स्वागत है, बहुत सारे लोग इस तरीके के लोग हैं, लेकिन सिर्फ किसी जाति से, किसी संप्रदाय या किसी कुनबे से कोई व्यक्ति आता इसलिए उसको राष्ट्रपति बन जाना चाहिए, ये तो कोई बात नहीं है। ये तो एक विचारधारा की बात है कि वो जिस विचारधारा से आती हैं वो एनडीए ने उनको अपना कैंडिडेट बनाया है। जैसा कि अभी कल वो कह रहे थे आदरणीय यशवंत सिन्हा जी कि राष्ट्रपति रबर स्टैंप नहीं होना चाहिए। राष्ट्रपति देश का बहुत बड़ा पद है जो देश के संविधान की रक्षा कर सकता हो, जो बिगड़े हालातों में कुछ अपने मन की बात बोल सकता हो। यहाँ तो सिर्फ एक ही आदमी मन की बात बोलता है, बाकी सबकी तो स्टैंप जो है पीएमओ में रखी रहती है।
ठीक है,
तो ऐसा भी देश का प्रधानमंत्री नहीं होना चाहिए, राष्ट्रपति नहीं होना चाहिए। राष्ट्रपति वो जिसका अपना जमीर जिंदा हो और जो देश के हित में और संविधान के हित में देश की रक्षा कर सकता हो, संविधान की रक्षा कर सकता हो और संवैधानिक संस्थाओं की रक्षा कर सकता हो।
ठीक, मैं आता हूँ। दयाराम भार्गव हमारे साथ सुभाषपा से हैं। दयाराम जी, शाही साहब ने तो लगभग क्लियर कर दिया कि आप लोगों का भी लगभग मन बना हुआ है कि वो आप लोग हमारे साथ ही आ रहे हैं। आप ही कुछ क्लियर कर दीजिए।
देखिए
जी,
ये जग जाहिर है कि स्वतंत्र भारतीय समाज पार्टी गठबंधन धर्म निभाना चाहिए।
अच्छा,
हमने बार बार कहा है कि कल जो बैठक हुई है
हाँ। हाँ।
यूपीए के घटक दल की उत्तर प्रदेश में, उसके राष्ट्रपति के उम्मीदवार के साथ में 5 जुलाई को समाजवादी पार्टी के कार्यालय से ये फोन आता है कि राजभर जी 7 जुलाई को जो है सुबह 10 बजे घटक दल की बैठक है लखनऊ में, आप रहिएगा।
हाँ। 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 हाँ।
घटक दल में सभी लोगों को कॉल किया होगा अगर हमारे पास आया है।
हाँ।
उसके बाद जब हम लखनऊ में आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर अपने सभी विधायकों के साथ लखनऊ में मौजूद हैं, तो सुबह में 9:30 9:45 बजे के करीब लखनऊ का समाजवादी कार्यालय से फोन आता है कि मीटिंग कैंसिल हो गई है।
हाँ। अच्छा,
तो हमने कहा ठीक है भाई, पार्टी की तरफ से अगर है वो ऑथराइज है, मीटिंग कैंसिल होगी, कोई बात नहीं।
हाँ।
हम लोग बैठे रहे, लेकिन आप ही लोगों के माध्यम से देख रहे हैं कि मीटिंग जो है वो बैठक हुई है, उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ है। तो ये समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को ये तय करना है कि घटक दल को आपको चाहिए कि नहीं चाहिए।
तो आपको क्यों लगता है ऐसा, क्या लगता है आपको कि आपको नहीं बुलाया, क्या कारण रहा होगा?
आप घटक दल को आप साथ रखना चाहते हो कि नहीं रखना चाहते हो?
ये तो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता जी बताएंगे।
हाँ।
हमारे साथ जो हुआ हम आपको बता रहे हैं।
हाँ।
और आप जानते हैं आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर बेबाकी तो सच्चाई बात करते हैं, और सच बात बोलना अगर कड़वा लगता है तो समझो हम बागी है। स्वतंत्र भारतीय समाज पार्टी का कार्यकर्ता बागी, तो सच्चाई की बात हम करते हैं। हम गांव गरीब किसान मजदूरों की जब बात करते हैं तो लोगों को बुरा लगता है। आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर चाहे सदन में हो चाहे सड़क पे हो, जब भी बात करते हैं तो दबे कुचले असहाय वंचित समाज की बात करते हैं।
तो ये सपोर्ट वाला कोई सीन क्लियर हुआ क्या?
और चाहे वो सदन में हो, सदन की मुद्दा उठाना होगा तब भी आदरणीय नेता जी उठाते हैं।
सपोर्ट वाला कोई सीन क्लियर हुआ, कहाँ पे जाना है आप लोगों को?
जी नहीं, हम आज भी समाजवादी के घटक दल में हैं।
हाँ,
ये तय करना अखिलेश यादव जी को तय करना है ना भाई, कि वो घटक दल को रखना चाहते हैं कि नहीं, क्लियर करें ना भाई।
ठीक है, ठीक
हम तो आज भी गठबंधन के साथ ही हैं,
ठीक, मैं नितिन जी से पूछ रहा हूँ।
नितिन
हमने कब मना किया?
हाँ जी हाँ शाही साहब
जी, अब मामला सिर्फ इतने पर टिका है कि कौन पहले बोल दे।
जी,
और ओम प्रकाश जी को मैं कह रहा हूं कि वो हमेशा दलित शोषित की बात करते हैं, तो वो द्रौपदी मुर्मू जी के ही साथ हैं, चाहे वो गठबंधन में रहे और चाहे ना रहे।
ठीक है, आपने भी क्लियर कर दिया। ठीक है, मैं आऊंगा आप लोगों के पास। विनय पटेल हमारे साथ आम आदमी पार्टी से हैं। विनय भाई, उत्तर प्रदेश में तो आप लोगों का कुछ नहीं है, लेकिन दो प्रदेश में आप लोगों की सरकार इस वक्त चल रही है, क्या लगता है, क्या उम्मीद है और क्या सोच रखा है, किसको सपोर्ट करना है?
देखिए नितिन जी, राष्ट्रपति पद जो है देश का सर्वोच्च व्यक्ति होता है, देश का प्रथम नागरिक होता है, और किस तरफ पार्टी जाएगी इसका निर्णय तो शीर्ष नेतृत्व करेगा।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जिस हिसाब से भारतीय जनता पार्टी लोगों के बीच में ये चीज़ बताने में लगी है कि हम एक दलित समाज के लोगों को, एक आदिवासी समाज के लोगों, आदिवासी समाज के महिला को राष्ट्रपति बना दे रहे हैं, तो इसके पहले भी इन्होंने ओबीसी, दलितों और आदिवासियों का कितना सम्मान किया है ये किसी से छुपा नहीं है।
हम्म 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 हम्म
प्रभु रामचंद्र जी के मंदिर के स्थापना में देश के उत्तर प्रदेश के राज्यपाल को बुलाया जाता है, देश के तमाम बड़े बड़े नेताओं को बुलाया जाता है, लेकिन वहां पर राष्ट्रपति को नहीं बुलाया जाता।
हम्म हम्म हम्म।
क्यों नहीं बुलाया जाता? क्योंकि इन्होंने रामनाथ कोविंद को राष्ट्रपति बनाया, जो कि दलित समाज से आते थे, जो दलित समाज से आते हैं।
नहीं, उस वक्त शायद उनको कोविड हुआ था जहां तक मुझे याद है।
<laughs> नहीं पता है इनको नहीं पता है, इनको पता नहीं।
अरे बात तो सुनिए, उस वक्त, अरे आपको तो पता है उस वक्त कोविड कहाँ आई थी, आपको तो पता है, आपको तो यह भी पता है कि राजभर जी आपके साथ आ रहे हैं, आपकी हो सकता है कोई गुप्त मीटिंग हुई हो। आप बोल रहे थे तो मैं शांत था, आप शांत रहिए, 2 मिनट मुझे समय दीजिए।
मैं शांत हूं प्रभु, काहे आप इतना नाराज हो रहे हैं?
और जो ये जो बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम दलितों का बड़ा सम्मान करते हैं, दलितों का बड़ा बहुत सम्मान कर रहे हैं, दलित महिला हम ला रहे हैं, हम आदिवासी महिला ला रहे हैं।
नहीं नाराज मत होइए पटेल साहब भाई।
तो मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, द्रौपदी मुर्मू देश के कई संवैधानिक पदों पर रह चुकी हैं, वो नगर पंचायत से चेयरमैन रह चुकी हैं, वो मंत्री रह चुकी हैं, वो राज्यपाल रह चुकी हैं, लेकिन इस देश में चाहे वो ओबीसी समाज हो चाहे वो दलित समाज हो, अगर किसी को स्कूल और अस्पताल की सबसे ज़्यादा आवश्यकता है तो दलित समाज और ओबीसी समाज को है, जो कि गवर्नमेंट होना चाहिए, क्योंकि ये गवर्नमेंट का एक हक भी है कि वो अपने लोगों को अच्छी शिक्षा, फ्री शिक्षा, फ्री स्वास्थ्य सुविधाएं दे। जो कि मैं जानना चाहता हूं इन सब क्षेत्रों में द्रौपदी मुर्मू का क्या योगदान रहा, पहली बात।
ठीक है,
और दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, कभी तो सच की बात कर, कभी तो सच से प्यार कर, चली है किसकी दुकान उम्र भर झूठ बोलकर, और मैं सच की रोशनी बिखेरने में लगा रहा, कितने लोग महान बन गए झूठ बोलकर। अगर आप दलितों को इतना सम्मान देना चाहते हैं, और आपने देखा होगा उस वक्त हाथरस के केस में पूरा देश दहल गया था, वो भी एक दलित की बेटी थी, लेकिन उस वक्त और उस पूरे प्रकरण में द्रौपदी मुर्मू जी का एक बयान तक नहीं आया होगा। और मैं एक चीज कहना चाहता हूं, अगर आप दलितों और ओबीसी को सम्मान देना चाहते हैं तो भाई आप क्यों एक कठपुतली का पुतला बना के रखना चाहते हैं दलित और ओबीसी समाज को? कब तक आप बेवकूफ बनाते रहेंगे? अगर आपको इतना सम्मान देना तो 2024 के चुनाव आ रहा है, 1.5-2 साल बचा है, प्रधानमंत्री का उम्मीदवार आप घोषित करिए द्रौपदी मुर्मू जी को। मैं मानूंगा कि आप दलित महिलाओं का, आदिवासी महिलाओं का सम्मान करते हैं।
ठीक है,
आप सिर्फ एक कठपुतली का पुतला बना के खड़ा, स्टैचू बना के रखना चाहते हैं दलित और ओबीसी समाज को।
मतलब एक महिला अगर प्रत्याशी हमने दे दिया तो उसको कितने अलंकृत किया इन्होंने,
ठीक है सर,
इसके
कठपुतली और
मैं आऊंगा, मैं
पहले तो
ये और वो।
आऊंगा, मैं आऊंगा।
महिला प्रत्याशी राष्ट्रपति हुई नहीं है।
देख लीजिए, यही महिला का
ठीक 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 है, मैं
हर काम तो आप नया
सम्मान है।
आऊंगा, मैं आऊंगा,
आम
करते हैं,
प्लीज।
आदमी पार्टी ये महिला का सम्मान कर रही है।
इसके पहले कोई महिला राष्ट्रपति तो हुई नहीं है।
ठीक है, प्लीज प्लीज
कठपुतली और क्या क्या संज्ञा दिया
प्रतिभा पाटिल
प्लीज।
इन्होंने।
तो महिला थी नहीं,
देखिए, ये
ठीक
प्रतिभा पाटिल तो महिला नहीं थी शाही साहब ना, नहीं, प्रतिभा पाटिल तो महिला नहीं थी।
आम आदमी पार्टी महिलाओं का सम्मान। मैं पटेल साहब को ये बताना चाहता हूं कि आज जो चिल्ला रहे हैं आप, जिस दिन वोट पड़ेगा उस दिन आप भी कहेंगे कि हमने अंतरात्मा की आवाज पर दे दिया।
आप ही एक काम करते हैं, दूसरे के कामों पर जाकर शिलान्यास करने वाले लोग अपने हर काम को नया बताते हैं,
ठीक है, आप
ठीक है, ठीक
दूसरे के कामों का शिलान्यास
भी कहेंगे प्रभु, चिंता मत
ठीक है, प्लीज, ठीक
करने वाले लोग
कीजिए।
है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, प्लीज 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 विनय भाई, ठीक है विनय भाई, ठीक है।
अपने हर काम को नया बताते हैं। प्रतिभा पाटिल महिला नहीं थी।
आरबी राव साहब हमारे साथ दलित चिंतक के रूप में। आरबी रावत जी, सबसे सर्वोच्च पद के लिए चुनाव हो रहा है, दो प्रमुख प्रत्याशी हैं, यहाँ पर भी कहीं ना कहीं दलित या फिर शोषित शब्द का इस्तेमाल हो रहा है, पद की गरिमा के लिए कितना सही है? और दूसरी चीज़, इसके पहले भी रामनाथ कोविंद जी देश के राष्ट्रपति रहे हैं, कितना विकास, कितना उद्धार हो चुका है और क्या आपको लगता है कि इस बार और बेहतर हो सकता है उससे?
देखिए, कहीं ना कहीं विपक्ष इस चुनाव में फिर मात खा गया है।
हम्म
पिछला राष्ट्रपति चुनाव तो एक दलित महिला को उसने एक परसेप्शन अच्छा बनाया था, हालांकि उस पर भाजपा नहीं गई मीरा कुमार जी के साथ, वो अपने कैंडिडेट।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन इस बार चुनाव में विपक्ष कहीं बहुत पीछे हो गया है, मोदी जी कहीं आगे हो गए हैं। निश्चित रूप से यशवंत सिन्हा जी कहाँ से आए हैं ये देखना है। अगर विचारधारा की बात करते हैं तो किस विचारधारा में वो पले बढ़े या अपनी राजनीति उन्होंने की है। और मुर्मू जी का देखिए, शुरू के दो नेहरू जी के दो कैबिनेट में 10 सालों तक कोई आदिवासी ना पुरुष ना महिला कोई कैबिनेट में नहीं था। इस समाज को जाहिर सी बात है बहुत ही किनारे रखा गया। और आज मोदी जी ने जो ये इनको नाम कैंडिडेट के रूप में किया है, निश्चित रूप से बहुत आगे पहुंच गए हैं और मुझे लगता है कि वो बहुत अच्छा रिजल्ट भी रहेगा और लोग निश्चित रूप से दबाव में आएंगे, चाहे वो ममता जी हों और चाहे वो, क्योंकि ये चुनाव एक्चुअली एक कोई विचारधारा का नहीं है, ना यहाँ पार्टियों में बीफ होता है कि इसके लिए लड़ना है। तो निश्चित रूप से ये एक सामाजिक चेतना का मामला है। और बात सही है कि जैसे कि अभी आम आदमी पार्टी के प्रधानमंत्री घोषित क्यों नहीं करते हैं, ये सही है कि अभी आप देखिए कि हरियाणा में जाट बहुल होने के बाद भी वहाँ नॉन जाट को सीएम बनाती है भाजपा। छत्तीसगढ़ में, सॉरी झारखंड में आदिवासी बहुल होने के बाद नॉन आदिवासी को बनाती है। तो ये कोई बहुत बीजेपी का कोई बहुत बड़ा एजेंडा नहीं है कि हम इनको सशक्त करते हैं, लेकिन ये परसेप्शन में वो आगे हो गए हैं। उन्होंने मुर्मू जी को कैंडिडेट बना के निश्चित रूप से एक बढ़त ले ली है और निश्चित रूप से उसका उनका फायदा भी मिलेगा। और 24 चुनाव के लिए जो देखा इन्होंने परसेप्शन के लिए किया है, 24 में उनको इसका फायदा निश्चित रूप से दिखता मिलेगा। इसलिए दबाव में चाहे मायावती जी ने अनाउंस किया हो, चाहे ममता जी ने सिन्हा जी को मना किया हो अपने प्रदेश में प्रचार करने से, या अभी झारखंड का अभी डिसीजन जेएमएम का होना है, वो निश्चित रूप से मुर्मू जी के साथ जाएगा और ये हक बनता है। और निश्चित रूप से दोनों कैंडिडेट में मुर्मू जी बहुत ही प्रबल कैंडिडेट होती हैं और ये जरूरी भी है।
दावेदार। ठीक है, शाही साहब क्या कह रहे थे आप?
जी देखिए, <clears throat> मेरा ये कहना है कि एक जो अभी प्रधानमंत्री की बात है, प्रधानमंत्री क्यों नहीं बनाते हैं? भाई आप लोग कहाँ तक पीछे पड़े? एक पिछड़ा समाज का, एक ओबीसी का प्रधानमंत्री इस देश को मिला है। दलित अगर राष्ट्रपति है तो दर्द आम आदमी पार्टी को क्यों हो रहा है? दर्द होने का कारण है सर जी जो है इन लोगों के, केजरीवाल साहब, वो अपने आप को इतना बड़ा नेता घोषित करते हैं। आज उनके ये प्रवक्ता कह रहे हैं, मैं इनको भी दावे के साथ कहता हूं कि जिस दिन वोट पड़ेगा ये पंजाब और दिल्ली का भी वोट द्रौपदी मुर्मू के तरफ जाएगा और सर जी चिल्लाएंगे हमारे अंतरात्मा की आवाज थी और हमने इसको दिया। क्योंकि हर व्यक्ति जो हिंदुस्तान का ये है वो देख रहा है कि हम किसको वोट कर रहे हैं। हमारे लिए राष्ट्रपति का, भारतीय जनता पार्टी ने दलित को राष्ट्रपति बनाकर, ओबीसी को प्रधानमंत्री बनाकर इस देश को गौरवान्वित किया है। किसी जाति किसी धर्म के का हम लोगों ने वो नहीं किया है। अब ये प्रधानमंत्री क्यों नहीं बना रहे हैं, प्रधानमंत्री जी क्यों नहीं बोल रहे हैं, ये मिथ्या आरोप लगाना छोड़िए आप लोग।
नहीं तो पिछले चुनाव में शाही साहब, पिछले चुनाव में मीरा कुमार के लिए आपकी अंतरात्मा क्यों नहीं जागी?
एक दलित राष्ट्रपति है हमारे और एक ओबीसी प्रधानमंत्री है देश के, इस तरीके की बातें करना बंद कीजिए आप।
पिछले चुनाव में आपकी अंतरात्मा मीरा कुमार के लिए क्यों नहीं जागी?
मीरा कुमार के लिए आपकी अंतरात्मा क्यों नहीं जागी? वो भी तो दलित समाज से आती थी, महिला थी, शिक्षित थी, पढ़ी लिखी थी, आपकी अंतरात्मा क्यों नहीं जागी?
अरे भाई, अब आप तो वो बंदर हो गए पटेल साहब कि इस पेड़ की डाली से कूदकर उस डाली पर चले जा रहे हैं।
भाई आप ही तो कह रहे हैं कि एक दलित महिला के लिए अंतरात्मा की आवाज जागेगी, आपकी क्यों नहीं जागी?
एनडीए ने क्या खराब नहीं, मीरा कुमार जी के लिए अंतरात्मा नहीं जागी। हम लोगों ने रामनाथ कोविंद साहब को, क्या दलित वो नहीं है?
आपकी क्यों नहीं जागी?
रामनाथ कोविंद जी दलित हैं या नहीं है?
भाई आप एक दलित महिला के लिए आपकी आवाज क्यों नहीं जागी?
लगातार दो टर्म, एक दलित और दूसरी दलित आदिवासी, दो महिला, दो लोगों को 10 साल तक, अरे प्रभु, दो टर्म देना बहुत बड़ी बात होती है।
मतलब आप एक दलित पुरुष के लिए दलित महिला का अपमान करेंगे?
देश के लोगों ने मिलकर चुना था। मीरा कुमार को, मीरा कुमार कहां से थी, हमको नहीं करना था, हम दूसरे तो अपने हम दलित को लेकर आए।
मुझे उम्मीद है 2 टर्न आपने मोदी जी को भी दे दिया और तीसरा टर्न आप लोग एक दलित महिला को ही देंगे, मुझे ये उम्मीद है, क्योंकि दलितों और आदिवासियों की सबसे बड़ी सम्मान करने वाली पार्टी भारतीय जनता पार्टी अपना तीसरा टर्म एक दलित महिला को देगी।
भारतीय जनता पार्टी से बेहतर कोई भी दल नहीं है हिंदुस्तान में जिसने जाति का और धर्म का जो है तोड़ा नहीं है।
वो तो पता है, वो तो हाथरस में दिख गया, हाथरस में दिख गया, लखीमपुर में दिख गया, आजमगढ़ में दिख गया, इलाहाबाद में एक ही परिवार के 5 लोगों दलित परिवार के मार दिया जाता है।
हमने हर प्रदेश में जाति और धर्म को तोड़ा है और सब लोगों ने हमको वोट दिया है। प्रभु कहाँ है आप? अरे भाई ये कहाँ है आप? जाति धर्म तोड़कर हमने वोट लिया है सबसे, और वहीं पर
आपके रायबरेली मोहन लालगंज में एक दलित परिवार के 18 वर्षीय युवक को थाने के अंदर मार दिया जाता है।
आ रहा हूं नितिन जी।
यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का दलित प्रेम दिखता है।
ठीक है शाही साहब, एक सवाल और था, ये दयाराम जी क्यों कह रहे थे कि मुझे 7 तारीख को बुलाया गया था, लेकिन फिर अचानक से सुबह फोन आ गया और मना कर दिया गया, इनकी क्या दिक्कत है?
जी देखिए, ऐसा है, यहाँ पर कुल मिलाकर 2-3 चीजें जो साफ दिखती हैं और वो दिख रही हैं।
हाँ। हाँ।
ओम प्रकाश जी एक राजनीतिज्ञ है जो बड़े सरल, उसमें जो उनके मन में आता है वो कहते हैं, वो बोल देते हैं, चाहे किसी के लिए भी हो।
हम्म हम्म
और उधर जो है, जो सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो अपने मद में इतने चूर रहते हैं।
हम्म हम्म
मैं बार बार कहता हूं कि ना मुख्यमंत्री कुर्सी से उतरे हैं और ना वो एक्सप्रेस वे से उतरे हैं अभी।
हम्म अच्छा।
तो वो इसमें चूर रहते हैं कि कोई गठबंधन धर्म कुछ भी उनके लिए मायने नहीं रखता है, ना कार्यकर्ता मायने रखता है।
हम्म
एक आम कार्यकर्ता बता दे उनसे मिलकर कितनी स्थिति दुरूह हो जाती है, और बड़े बड़े नेताओं ने बोला है इस बात को।
हम्म हम्म हम्म
तो वो काम नितिन भाई इन्होंने जो कर दिया कि पहले फोन किया फिर उनको नहीं बुलाया, और आज वही उनका दर्द झलका है।
हम्म हम्म
गठबंधन धर्म तो जो है मजबूरी में किस तरीके से मायावती जी के साथ भी किया था उन्होंने, और जैसे ही चुनाव हारे आरोप लगा दिया।
हम्म। अच्छा, ये दयाराम जी ये भी कह रहे हैं, दयाराम जी ये भी कह रहे हैं कि ये सपा को डिसाइड करना है कि हमें क्या करना है। अगर सपा डिसाइड नहीं करती तो आप लोग कुछ कहेंगे, कुछ बातचीत करेंगे?
देखिए हम लोग, मैंने देखिए राजनीति संभावनाओं का खेल होता है, राजनीति में सारे संभावनाएं बरकरार होती हैं, चाहे कुछ भी हो।
हम्म
हम लोग लेकिन ऐसा कुछ नहीं कहने जा रहे। राष्ट्रपति चुनाव में हम लोग एक अपील अगर उनसे जो है अंतरात्मा की आवाज पर अगर अपील पर है, क्योंकि अभी वहां पर जो है मामला दूसरा है।
हम्म हम्म हम्म
अब स्थिति ये हो रही है कि पहले या तो ओम प्रकाश जी छोड़कर चल जाए, सपा ये चाह रही है, या ओम प्रकाश जी चाह रहे हैं ये कह दे भाई आप गठबंधन से दूर हो जाइए।
हम्म हम्म।
मामला अब यहाँ पर आके फंसा हुआ है।
अच्छा।
केशव देव मौर्य निकल चुके हैं, जो जो लोगों ने गठबंधन किया था, चाचा की क्या स्थिति आप देख लीजिए।
हम्म। जी।
आजम खान जी को मजबूरी में इन लोगों ने रखा, नहीं तो हमारे साथ मोहम्मद इनके साथ से गायब हो रहे थे, वो मजबूरी है।
हम्म हम्म।
तो समाजवादी पार्टी इस समय बहुत बुरे संक्रमण दौर काल से गुजर रही है। वो 111 सीट उनको मत दिखे, वो संक्रमण काल है और वो पीक था इनका।
हाँ। हम्म
अब वो बसपा के रास्ते पर चल चुके हैं, वो नेस्तनाबूत होने की तरफ चले गए हैं, जो अखिलेश जी का रवैया है।
हम्म हम्म।
जी।
ठीक है, ठीक है। नितिन जी क्या कह रहे थे संक्रमण काल के बारे में? शाही साहब ने कुछ बताया है।
शाही साहब को तो नजर आए, शाही साहब जी और भारतीय जनता पार्टी नितिन जी हमेशा ये एक माहौल बनाने का बार बार प्रयास ये करती है कि ये जो काम करते हैं ये पहली बार करते हैं, इससे पहले भूतो ना भविष्य न कभी ऐसा हुआ है ना होगा।
हम्म हम्म हम्म
ऐसे प्रोजेक्ट कर रहे हैं जैसे पहली बार देश में दलित प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बना है, इसके पहले रामनाथ कोविंद जी से पहले कोई देश में दलित राष्ट्रपति नहीं हुआ।
हम्म हम्म
ऐसे प्रस्तुत कर रहे हैं जैसे इन्होंने पहली बार महिला को कैंडिडेट बनाया है राष्ट्रपति का, इसके पहले कभी देश में महिला राष्ट्रपति नहीं रही है।
हम्म हम्म
तो ये जो परसेप्शन बनाने का और ये अपनी बात को प्रेजेंट करने का तरीका है इनका, ये इस तरीके का करते हैं कि देश में इसके 70 साल पहले कुछ हुआ ही नहीं था, जो कर रहे हैं ये देश में पहली बार कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो ये इन लोगों की अपनी रणनीति और अपना इनका तौर तरीका है कि ये झूठ बोलने वाले लोग हैं और इनका ऐसा राष्ट्रपति होता है और इनकी सरकार में कि राष्ट्रपति भी देश का सर्वोच्च स्थान पे बैठने के बाद भी वो मंदिर जाता है तो उसको मंदिर के अंदर घुसने नहीं दिया जाता है।
हम्म। ठीक है। हम्म हम्म।
पूछ लो साई साहब से, ये मैं झूठ घटना बोल रहा हूँ कि सत्य घटना बोल रहा हूँ कि राष्ट्रपति होते हुए भी वो जब मंदिर में गए तो उनको मंदिर के अंदर प्रवेश नहीं करने दिया गया।
हाँ। हम्म
ये भारतीय जनता पार्टी और इनकी सरकार का चरित्र है।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी हमेशा ऐसे व्यक्ति को पद पर बैठाती कि जो रबर स्टैंप रहे, उसकी सील और मुहर तक पीएमओ में बनी रहे।
हम्म
और आपने इसका जीता जागता उदाहरण देखा कि पिछली बार महाराष्ट्र में जब सरकार हुई और फडणवीस का शपथ ग्रहण हुआ और अजीत पवार के भतीजे उसमें अलायंस में हुए, तो रात को 10 बजे प्रस्ताव भी पास हो गया और 11 बजे शपथ ग्रहण भी हो गया और 4 बजे जब सोकर राष्ट्रपति जगे तो उनको पता चला कि ये तो सब घटनाक्रम हो चुका था, उनकी मुहर और उनके सिग्नेचर का इस्तेमाल हो चुका था।
हम्म
इस तरीके का राष्ट्रपति चाहिए इनको। लेकिन आज विपक्ष जो चाह रहा है, जो विपक्ष का कैंडिडेट है, वो बोलने वाला, देश के संविधान की रक्षा करने वाला और संवैधानिक।
हम्म। लेकिन आप लोग कैसे जिताएंगे? आप लोग जिताएंगे कैसे? शाही साहब भी इसी बात को कह रहे हैं ना कि आप लोगों के अंदर तो एक अलग माहौल चल रहा है कि मैं पहले अलग हो जाऊं या आप मुझे मना कर दो कि भैया आप हमसे अलग हो।
शाही साहब का डर, शाही साहब का डर बार बार बता रहा है।
हाँ।
शाही साहब बार बार अंतरात्मा की आवाज कह रहे हैं। ये अंतरात्मा की आवाज भारतीय जनता पार्टी के अंदर और उसके सहयोगी संगठनों के अंदर है कि जो अंदर रह करके घुटन महसूस कर रहे हैं और अपनी बात को नहीं कह पा रहे हैं खुल करके, वो गुप्त मतदान जब करने जाएंगे तो वो लोग अपनी अंतरात्मा की से वोट करेंगे, जिससे कि हमारे जसवंत सिन्हा जी जीतेंगे। अब बात आ रही है बार बार कि साई जी कह रहे हैं कि ये राजभर जी का क्या करेंगे।
दयाराम भार्गव भी कह रहे थे थोड़ी देर पहले कि हम लोग को फोन किया गया था, बुलाया गया था, लेकिन फिर मना कर दिया गया।
नितिन जी, एक लाइन का क्लेरिफिकेशन करना है हमको समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता का।
दयाराम भार्गव जी की बात से बिल्कुल मैं सहमत हूं।
सर नितिन जी, मैं एक मिनट के लिए रुकूंगा, शाही साहब कुछ कह रहे, फिर आ रहा हूं आपके पास।
पहले जब गठबंधन की अलायंस की जी
हाँ शाही साहब,
एक लाइन नितिन जी को थोड़ा सा कंफर्म कर दूं कि जो महामहिम राष्ट्रपति जी मंदिर जाने की बात ये कर रहे हैं, उसमें राष्ट्रपति भवन के तरफ से जो बयान आया है, मंदिर के पुजारी का जो बयान आया है, दोनों को देख लें, क्योंकि शेड्यूल का उनका जो है वो नहीं कर रहा था।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म
मंदिर के बाहर से उन्होंने सीढ़ियों से पूजा किया था और उनकी बिटिया अंदर गई थी, गर्भगृह में जाकर उनकी बिटिया ने पूजा किया था।
हम्म हम्म
ये क्लियर कर दूं क्योंकि ये लोग अफवाह फैलाने में माहिर हैं।
हम्म
जी,
हाँ जी नितिन जी।
अफवाह नहीं फैला रहा, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, इस पर राष्ट्रपति महोदय जी ने स्वयं पत्रकारों से कहा था कि मैं इस पद पर हूं, अब इस पर आप कोई कमेंट मत करिएगा, इस पर कोई व्यक्ति बयान मत छापिएगा, ये बड़े पद का अपमान हो जाएगा।
और उनकी बिटिया अंदर गई थी, गर्भगृह में जाकर उनकी बिटिया ने पूजा किया था। ये क्लियर कर
ये उन्होंने हाथ,
हाथ जोड़कर पत्रकारों से किया था, किसी को अंदर नहीं जाने दिया गया था। शाही साहब झूठ बोल रहे हो और भारतीय जनता पार्टी झूठ और पाखंड फैलाने की तो माहिर है, आप लगातार देख रहे हैं। इसलिए शाही साहब की इस बात का मैं कतई खंडन करता हूँ।
हाँ
ये स्वयं राष्ट्रपति जी ने पत्रकारों से अनुरोध किया था कि ये खबर भी मत छापिएगा कि मुझे अंदर नहीं जाने दिया गया था।
वो तो 8 साल से फेंक रहे हैं।
आज भी इसका प्रमाण है और ना जानते मेरे तो उनसे व्यक्तिगत संबंध रहे कानपुर के हैं और आप ही वो रिटायर
राष्ट्रपति भवन का एक विज्ञप्ति जारी हुई थी प्रभु,
कहाँ
हुए थे,
और उनकी
है विज्ञप्ति?
उसी के बाद पूछ लीजिए शाही जी का
बिटिया गई थी अंदर मंदिर में, पूजा किया था उसने।
विज्ञप्ति है कहाँ साई साहब?
बिल्कुल झूठ।
कहां तक देश को आप लोग भ्रम फैलाएंगे?
साई साहब वो विज्ञप्ति है कहाँ?
क्यों भ्रम फैलाएंगे? आप लोग जो कहें सब सही है, लिखिए, लिखत पढ़त सब गलत है।
और राष्ट्रपति भवन वाली विज्ञप्ति कहाँ है? आपको सिर्फ पर्सनल व्हाट्सएप किया गया था क्या?
हाँ, इनके पास, इनके यहाँ तो सोशल मीडिया लोग
अरे भाई, आपको खोजना चाहिए तो आप
नहीं, उसको
तुरंत चला देते, वहां से चला
मतलब आप कहते हैं तो
आप दिखाएंगे ना।
दिखाइए।
वो सही है, हम कह रहे हैं गलत है।
मुझे तो आज पता चल रहा है कि राष्ट्रपति भवन से कोई विज्ञप्ति जारी हुई थी, उसको आप
आपको अगर पता करना है तो आरटीआई से मांग लीजिए, आरटीआई से मांग
इंस्पेक्टर
बताइए कहाँ है,
लीजिए भाई नितिन जी,
इसका मतलब समझ जाइए ना,
जी
उसको आप बताइए।
मांग लीजिए आरटीआई से।
इसका मतलब समझ जाइए कि विज्ञप्ति जारी करने की जरूरत कहाँ पड़ी होगी।
आरटीआई को तो आप लोगों ने इतना कमजोर कर दिया कि उसका काम ही खत्म हो गया है।
अरे माँ, अब सब तो सब हम ही ने कर रखा है, आप लोगों ने तो बड़ा
अरे तो आप लोग रिलीज कर दीजिए,
जो पार्टी
मजबूत करके हर चीज को रखा हुआ है,
आप दे दीजिए,
पिछले
सब तो हम ही लोगों ने
शाही जी दे
3 सालों से
कमजोर कर रखा है,
दीजिए।
रोजगार पर डाटा देना बंद कर
ये पाखंडी लोग हैं,
बस आप लोगों को भ्रम फैलाने
दी हो, वो
भारतीय जनता
लायक छोड़
राष्ट्रपति भवन से
पार्टी के लोग पाखंडी और झूठ बोलने के
रखा है, ये आप लोगों को नहीं है।
विज्ञप्ति जारी करके देगा।
मास्टर लोग हैं।
क्या प्रभु, भ्रम मत फैलाइए।
ये सिर्फ दलितों पिछड़ों का इस्तेमाल करना जानते हैं, इनके हकों और अधिकारों पर कभी चर्चा नहीं करते हैं।
ठीक है ठीक है, हाँ ठीक ठीक। नितिन जी, दयाराम जी वाले सवाल पे जवाब दे दीजिए।
ये रबर स्टैम्प लगते।
देखिए, दयाराम जी की बात पर मुझे कोई जवाब नहीं देना है। देखिए, दो बातें, दयाराम जी की पार्टी है स्वतंत्र पार्टी है, समाजवादी पार्टी स्वतंत्र पार्टी है, जयंत जी की पार्टी स्वतंत्र पार्टी है।
हाँ।
हम लोग अलायंस में है मुद्दों पर।
हाँ।
दयाराम जी की पार्टी को खुद तय करना है कि उन्हें किसको वोट देना है। समाजवादी पार्टी, क्योंकि समाजवादी पार्टी चुनाव, मैं एक नितिन जी, समाजवादी पार्टी चुनाव नहीं लड़ रही है, चुनाव जसवंत सिन्हा जी लड़ रहे हैं, विपक्ष के उम्मीदवार हैं, सारे विपक्ष के लोग उनको समर्थन कर रहे हैं, तो दयाराम जी की पार्टी को भी आगे बढ़ के समर्थन करना चाहिए।
नहीं, वो ये कह रहे हैं कि ये सपा हमें बताए।
यहाँ पर कोई अखिलेश यादव जी का प्रत्याशी नहीं है, कोई व्यक्तिगत कि समाजवादी पार्टी के सिंबल से कोई चुनाव लड़ रहा है।
हाँ हाँ, आ रहा हूं दयाराम जी इसके बाद। हाँ
जिसको भी समर्थन, जैसे शिवपाल जी को नहीं करना, शिवपाल जी देखो आपके चैनल में चल रहा है पट्टी कि शिवपाल जी नहीं करेंगे तो दयाराम जी क्या करेंगे, ये दयाराम जी फैसला करेंगे।
हाँ हाँ हाँ
इसमें समाजवादी पार्टी का कोई जोर जबरदस्ती थोड़ी ना कि आपको हम जबरदस्ती फतवा जारी करेंगे कि आपको करना है।
हाँ
आप हमारे मित्र हैं, हमारे पार्टनर हैं, आप अपनी विचार, लेकिन स्वतंत्र विचार, समाजवादी पार्टी में दयाराम जी की पार्टी का विलय थोड़ी ना हुआ है, ये हमारे साथ गठबंधन में है और इनके अपने अधिकार सुरक्षित है।
हाँ ठीक है, मैं जवाब ले लूं, मैं जवाब ले लूं, मैं जवाब ले लूं।
ये स्वतंत्र व्यक्ति हैं, ओम प्रकाश जी स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति हैं, वो अपनी विचारधारा व्यक्त करेंगे।
हाँ ठीक ठीक, मैं जवाब लूं। दयाराम जी, आप लोग फ्री हो गए ना अब समाजवादी पार्टी से? वो कह रहे हैं कि जहां वोट देना है दे लो, हम कोई रोक टोक नहीं है हमारी।
देखिए, यही तो बात कहना
यही तो बात कहना
नहीं, रोक टोक
चाह रहे हैं, वो
चाह रहे हैं हम।
नहीं।
पार्टी के प्रवक्ता हैं, मैं भी पार्टी के प्रवक्ता हूँ। निर्णय दो पार्टियों के राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेना है नितिन भाई, मैंने बार बार कहा इस बात को।
जी।
देखिए, हम ऑथराइज पार्टी से हैं, नितेंद्र भाई जो है वो ऑथराइज पार्टी से हैं।
हाँ।
पार्टी का मुखिया जब निर्णय लेता है तब बात बनती है। हाँ, हमारे कह देने से, नितेंद्र के कह देने से कुछ नहीं होता।
हाँ।
और ये बात जग जाहिर है कि ये तो नितेंद्र भाई क्लियर ही नहीं कर पा रहे हैं कि पहले 5 जुलाई को कॉल आता है कि राजभर जी 7 तारीख को, 7 जुलाई को जो है घटक गठबंधन की बैठक है, उसके उम्मीदवार भी आ रहे हैं, 10 बजे बैठक है, आप आइएगा राजभर जी, ठीक।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद 7 तारीख को जो है फिर आ जाता है कि नहीं जी मीटिंग कैंसिल हो गई।
हाँ।
तो हमको उसके बाद पता लगता है प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गया।
हम्म
हमको ये क्लियर कर देना, ऐसा क्यों क्लियर ना करे भाई?
हम्म हम्म
आपको हमारा साथ नहीं चाहिए तो क्लियर करो ना भाई, इसका क्या मतलब है आप बताइए।
हम्म हम्म जी।
घटक दल
घटक दल भी बोल रहे हो, हम भी कह रहे हैं आपके साथ है, आप हमें बुला नहीं रहे हो, क्या मतलब समझा जाएगा?
हाँ। नहीं, वो ये कह तो रहे हैं कि आप लोगों को जो ठीक लगे वो लोग करिए आप लोग।
नहीं नहीं नहीं, देखिए, हमने कहा ना, मैं यहाँ कुछ कह दूं या हमारे सपा के प्रवक्ता कुछ कह दे, बात थोड़ी होता है इसको।
दयाराम जी, मुझे लगता है नितेंद्र जी ने लगभग लगभग क्लियर ही कर दिया है, अब
मैंने आपको पहले ही कहा, हमारे अश्विनी शाही जी भाजपा के प्रवक्ता बैठे, इनके
बात है वो राजभर
आपको फैसला ले लेना चाहिए।
कहने थोड़ी कुछ हो जाएगा, या आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता थोड़ी हो जाएगा।
अखिलेश यादव जी आदरणीय स्वयं बात कर लेंगे टेलीफोन पर।
उसके जो राष्ट्रीय अध्यक्ष निर्णय तो वो लेंगे,
ये तय करने की स्थिति में सही बात है कि ना दयाराम
हाँ देखिए, नितिन
उनके लिए मैं
जी है ना दिनेश जी है।
जी जवाब दे रहे हैं, नितिन जी जवाब दे रहे हैं।
तो ये पूछ रहा हूँ, मैंने कहा ना, ठीक है,
हाँ हाँ हाँ, नितिन जी क्या कह रहे हैं?
हमने कहा ये दयाराम जी बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये आदरणीय अखिलेश यादव जी और ओम प्रकाश जी के स्तर की वार्ता है, इस पर कोई जवाब देने की स्थिति में ना तो दयाराम भाई है ना मैं यहाँ पर उन लोगों के बीच के बात को कोई जवाब। ये सही बात है कि 7 तारीख को पहले मीटिंग होनी थी घटक दलों की, बाद में वो मीटिंग कैंसिल हो गई थी, उसकी सूचना चली गई होगी पार्टी से आधिकारिक रूप से, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस में चूंकि वो समाजवादी पार्टी के दफ्तर में वोट मांगने आए थे, जयंत जी चूंकि साथ में आए थे तो दो लोग थे, हो सकता है कुछ कारण रहा हो, वो बात चूंकि आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के स्तर की है, उसका बाद में जवाब आ जाएगा, उस पर हम लोग बोलने की स्थिति में
नितेंद्र भाई, आपने फैसला सुना दिया,
हाँ, दयाराम जी कुछ कह रहे, दयाराम जी कुछ कह रहे हैं।
नहीं है और ना दयाराम भाई जी कुछ बोलने की।
हाँ दयाराम,
जी, मेरे प्रश्नों का उत्तर हमारे नितेंद्र भाई नहीं देना चाह रहे। मैंने कहा 7 जुलाई को कॉल आता है कि 7 तारीख को राजभर जी घटक दल की बैठक है, आप रहिएगा।
हाँ
7 तारीख को सुबह हम विधायक
आप कहाँ फोन के चक्कर में पड़े हो? आप वो कह तो रहे हैं कि आपको जहां जाना है जाइए।
आप स्वतंत्र पार्टी के
नहीं, मेरी बात सुनिए, मैं तो कह रहा हूँ तो अगर
ये अवसर भी अच्छा है।
स्वतंत्र बोल दिया। अरे दयाराम भाई, क्यों इतना जो है जलालत झेल रहे
अगर अगर ये ऑथराइज है इनके कहने से तो ठीक है, हम
आप फोन
हैं?
कब मना कर रहे हैं?
के चक्कर में पड़े हुए।
मैंने
नितेंद्र भाई ने फैसला सुना दिया कि आपको जहां जाना हो आप स्वतंत्र दल हैं, विलय थोड़ी हुई आपके पार्टी का।
जी बोलिए सर, बोलिए सर, बोलिए, बोलिए दयाराम जी बोलिए
नहीं, तो मेरा जो कहने का तात्पर्य घटक दल है, नितेंद्र भाई कुछ भी कह ले, राजभर जी के जाने के बाद समाजवादी पार्टी को समझ में आएगा।
जी। हाँ अच्छा,
नहीं, मैं बिल्कुल जाने की बात नहीं कह रहा हूं।
हंसने की बात नहीं है, मैं फिर बता रहा हूँ, ये आपको 2000 अगर हम गए, देखिए राजभर जी की पार्टी कोई सत्ता में नहीं है कि मुख्यमंत्री से सत्ता चली जाएगी।
हम दयाराम जी ये लोग भड़का रहे हैं, आप भड़किएगा मत। दयाराम जी ये लोग भड़का रहे हैं, आप भड़किएगा मत। मैं कहीं जाने की बात नहीं कर रहा हूं, मैंने आप अंतरात्मा से विपक्ष के साथी हो और आप सहयोग करिए, खुलकर
सुनिए भाई, सुनिए, पहले सुनिए नितेंद्र भाई, बीच में मत बोलो, टोका टिप्पणी मत
please one
बोलिए कि
करो, आप तो
by one,
हम उनके साथ हैं।
सुनिए।
please please please. हाँ
अरे भाई सुनो तो सही भाई, बहस का मुद्दा थोड़ी है, सुनिए।
हाँ बोलिए बोलिए बोलिए। हाँ
दूसरी बात, ये तो समाजवादी पार्टी को नितिन भाई तब समझ में आएगा हम हैं या नहीं, वो तो 2024 के चुनाव में समझ में आएगा।
हाँ जी हाँ
पूर्वांचल में आप जब जाएंगे तब समझ में आएगा ना।
हम्म
हम जहां जाएंगे वहां लेके जाएंगे और जहां से हटेंगे वहां घटा देंगे, इसको नोट कर लीजिएगा।
हम्म
और हम सत्ता में नहीं थे कि हमारी सत्ता चली जाएगी, इसको ध्यान रखिएगा।
हम्म हम्म
हम आज भी कह रहे हैं, आप 2014 का चुनाव लड़े थे तो कितना हुआ था, 2019 में आप लड़े थे तो कितना हुआ था, आज हम आपके साथ में आए हैं।
हम्म। अच्छा, इसीलिए शाही साहब आप लोग की तारीफ कर रहे हैं क्या आज? शाही साहब इसीलिए आपके नेता की तारीफ कर रहे हो, कह रहे हैं कि आपके नेता बड़ा खुल के बोलते हैं, बहुत अच्छा
नहीं नहीं
नहीं, दोनों को जरूरत है, शाही साहब
बोलते हैं।
नहीं, मैंने कहा देखिए आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर चाहे उधर हो या इधर हो,
को भी जरूरत है और सुभाषपा को भी जरूरत है, दोनों की।
हाँ
हम सच्चाई से बेबाकी से नेताजी बात करते हैं भाई।
जी
और अगर बेबाकी से कोई बात करता है तो ये समझ लीजिए वो कि जनता की बात करता है।
हाँ
आदरणीय नेता ओम प्रकाश राजभर ने जो बयान दिया था एसी से निकलिए, तो समाजवादी पार्टी के जो नेता कार्यकर्ता थे ये उनकी पीड़ा थी, उस पीड़ा को आदरणीय ओम प्रकाश राजभर ने बयां किया था।
हाँ हम्म हम्म हम्म
जिस पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष घटक दल का नहीं सुनेगा, अपने कार्यकर्ता नेता की छोटे पदाधिकारियों का नहीं सुनेगा, तो आप बताइए, तो समझिए आज हमारे आदरणीय नेता
हम्म जी
अच्छा नितिन जी,
बराबर जो जगह अध्यक्ष होता है उसको भी उठाते
हाँ शाही साहब,
नितिन जी देखिए, दो चीजें हैं, मतलब इसमें
हैं, बात करते हैं
दयाराम
कोई पार्टी,
वो। जब
जी सुनिए, शाही साहब क्या कह रहे हैं आपके लिए। हाँ
दयाराम भाई एक मिनट, मैं थोड़ा सा एक वो कर रहा हूं, कोई पार्टी की बात मैं नहीं कर रहा हूं।
हाँ
मैं दो पार्टियों का स्ट्राइक रेट देखिए, ओम प्रकाश जी का स्ट्राइक रेट देखिए गठबंधन करने के बाद कितनी सीटें मिली, कितना जीत कर आए, और वहीं पर लोकदल को कितनी सीटें दी गई और कितना जीत कर आए।
हाँ हाँ हाँ
उनका स्ट्राइक रेट इनके स्ट्राइक रेट से कम है, लेकिन फिर भी उनको राज्यसभा भेजा गया, आज उनको बुलाकर प्रमुख घटक की तरह बैठाया गया।
आप सीधे बोलिए, अब आग में घी डाल रहे हैं। आप सीधे बोलिए, अब आग में घी डाल रहे हैं।
जी नहीं नहीं नितिन भाई, ऐसा कुछ नहीं है, मैं वास्तविकता बता रहा हूं।
इनका काम ही यही है, ये तो फूट डालो राज करो की विचारधारा से आए हैं। मैं दयाराम भाई से कह रहा था कि आप ये भड़काने की कोशिश कर रहे हैं, आप मत भड़किएगा। दयाराम देखो भाई भड़कने लगे, ये तो शिकार हो ही रहे हैं, शाही जी का शिकार हो गए दयाराम भाई। मैं अभी भी बीच में टोक रहा था, दयाराम भाई भड़क रहे थे, हमने कहा ये भड़काने की कोशिश करेंगे, आप मत भड़कना, दयाराम भाई भड़कने लगे थे।
नहीं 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 नहीं, देखिए
देखिए मैंने ये नहीं कहा था जहां जाना, आप नितिन जी पहले एक चीज समझ लीजिए, आपने ये कहा कि कह रहे जहां जाना हो चले जाएं, इस बात का मैं खंडन करता हूं।
नहीं नहीं, देखिए नितेंद्र भाई, हम जो कहना चाह रहे हैं, मेरा जो कहने का तात्पर्य है, निर्दलीय राष्ट्रीय अध्यक्षों को लेना है।
मैंने कभी नहीं कहा कि उन्हें जहां जाना हो वहां चले जाएं।
मैं फिर बता रहा हूं, हमारे अश्विनी शाही जी बैठे हैं, निर्णायक भूमिका थोड़ी है।
मैंने ये कहा कि वो स्वतंत्र पार्टी है, हम स्वतंत्र पार्टी हैं और पार्टी अपने अंतरात्मा की और अपने विचारधारा की बात करेगी।
विनय पटेल जी बैठे हैं, आम आदमी पार्टी तो निर्णायक भूमिका थोड़ी है।
ठीक है प्लीज,
अब
राजभर जी
ठीक
को रख रहे हैं,
हमेशा
ठीक
सब को रख रहे हैं,
मुखर
ठीक है ठीक
लेकिन जो बीता है, जो घटनाक्रम हुआ उसकी कार्रवाई होनी चाहिए ना नितिन भाई।
हमेशा राजभर जी मुखर होकर बात करते हैं, तो वो मुखर होकर के बोलेंगे कि हम सिन्हा जी के साथ में भारतीय जनता पार्टी का विरोध करते हैं, ये खुद ही बोलेंगे।
ठीक है ठीक है प्लीज, ठीक है ठीक है ठीक है। आरबी राव साहब हमारे साथ हैं। आरबी राव जी, आपको क्या लगता है कितना अहम और कितना कठिन है किसी भी राजनीतिक दल के लिए ये वाला चुनाव, चाहे वो विपक्ष की हम बात करें या फिर एनडीए की बात करें?
नहीं, एकदम साफ है, एनडीए के फेवर में चुनाव जा रहा है निश्चित रूप से। और मुझे लगता है कि वो लड़ाई नहीं, बंदूक हो भाला, एक बंदूक लेके वो भाले से भाला लेके आ रहा विपक्ष और बंदूक से लड़ा लगे तो बंदूक तो कहीं भी यूपी बहुत पीछे हो गया।
हाँ।
मुझे लगता है कि कांग्रेस को एक राष्ट्रीय लेवल पे विपक्ष की बड़ी पार्टी है, उसको अभी भी निर्णय लेने का समय है कि वो आदिवासी महिला के साथ जाए, क्योंकि सिन्हा जी कोई अच्छे कैंडिडेट नहीं। किस किस माहौल पे आप लड़ रहे हो, क्या एक सामाजिक समीकरण दे रहे हो या कोई राजनीतिक समीकरण, क्या सिन्हा जी के नेतृत्व में लेके क्या दे रहे हो? इसलिए कम से कम कांग्रेस को आ जाना चाहिए। और ये तो लेना चाहिए था एनडीए को, सबको सहमत से चुनना चाहिए तो सब राजी भी हो जाते, लेकिन उन्होंने पॉलिटिक्स खेली मोदी जी ने, क्योंकि उनको एक मैसेज देना था।
नहीं, इन लोगों ने तो पहले कोशिश की थी कि सबको साथ में ले लिया जाए।
नहीं, कोशिश नहीं की थी, उन्होंने नाम नहीं लिया था, उन्होंने सिर्फ 2-3 लोगों से बात किया था, नीतीश हैं और 1-2 लोगों से, तो उन्होंने राजनीति की है पूरी तरह से। लेकिन अभी भी समय है विपक्ष के पास, कम से कम कांग्रेस को आ जाना चाहिए। और मुर्मू जी समर्थन देना है कि इतिहास एक रचने जा रहा है, एक आदिवासी महिला 75 साल में कहीं राष्ट्रपति बनने जा रही है, ये निश्चित रूप से इतिहास है और इसमें कांग्रेस को आ जाना चाहिए, कम से कम कांग्रेस को साथ आ जाना चाहिए।
और ये बेहतर रहेगा देश के लिए और इस पद की गरिमा के लिए भी।
हम्म
सिन्हा जी कहीं से भी ना नैतिक रूप से और ना मतलब कोई विचारधारा के रूप में कहीं से उनके सामने नहीं टिकते हैं।
हम्म
और रही अखिलेश जी की बात, यहाँ आदिवासी वोट कम है, वो सिर्फ विरोध के लिए, या तो यहाँ तो मुझे यही लगता है कि सिर्फ बीजेपी के विरोधी हैं इसलिए उनका समर्थन दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
नहीं, सिन्हा जी का क्या कंट्रीब्यूशन है उत्तर प्रदेश में, या किस किस लेवल पे समाजवादी हैं वो, तो इसलिए जो है कहीं ना कहीं इनको निश्चित रूप से वो मुर्मू जीत रही है।
हम्म हम्म नितिन जी बताएंगे ये। हम्म
इसमें कम से कम बड़ी पार्टी कांग्रेस को अभी भी समय है, नहीं तो 24 में कोई इनके पास कोई मुद्दे नहीं रहेंगे चुनाव में।
हम्म हम्म ठीक। नितिन जी, ये कंट्रीब्यूशन को लेकर के सवाल आ गया कि कंट्रीब्यूशन क्या है यशवंत सिन्हा का उत्तर प्रदेश में।
बात उत्तर प्रदेश की नहीं है, बात देश के संविधान की रक्षा की है।
हम्म
बार बार ये बहस आ रही, कई ऐसे मौके आए जब संवैधानिक संकट आया और उस समय जो राष्ट्रपति महोदय का रोल होना चाहिए था वो नहीं दिखाई पड़ा।
हम्म हम्म हम्म
इसलिए एक व्यक्ति, वो IAS रहे हैं, वो एक केंद्रीय मंत्री रहे हैं, एक पढ़े लिखे विद्वान व्यक्ति हैं और कम से कम संविधान की विचारधारा को और संवैधानिक संस्थाओं के संकट को समझते हैं, इसलिए उनको समर्थन दिया जा रहा है।
कोई बहुत रोल संसदीय लोकतंत्र में बहुत महत्व नहीं रहता है राष्ट्रपति का इस मामले में कि कोई दखल करेगा वो राजनीतिक रूप से।
नहीं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल रबर स्टैंप पर,
भाई दुरुपयोग होता था, स्टेट दुरुपयोग होता था कि 356 लगा देंगे, उसका भी अब सुप्रीम कोर्ट संज्ञान लेने लगा है, तो कोई बहुत बड़ा वो नहीं है, बस ये परसेप्शन बना।
लेकिन इतना भी संवैधानिक तो फिर अगर बहुत बड़ा नहीं है तो कौन सा एहसान करने जा रहे हैं भाई द्रौपदी मुर्मू को
नितिन जी, कांग्रेस की
नहीं, आप
बना करके
सरकारों ने
जो ये कह रहे हैं कि वो संविधान बचा, वो
इस नाम के लिए?
56 साल में 100 बार से ज्यादा 356 का दुरुपयोग किया है।
बचाए कोई भी हो, संविधान अपने आप में बचा है ना।
निश्चित रूप
हाँ शाही साहब
कह रहा हूं कि कांग्रेस ने अपने 56 साल
से राष्ट्रपति एक
नहीं
के
संवैधानिक पद और
जी।
शासनकाल में
देश का सर्वोच्च पद है,
नहीं, उसके बाद आप
100 बार से ज्यादा धारा
तो वो
नहीं, जनता
356 का दुरुपयोग
उनके अंडर में
पार्टी
करके सरकारें बर्खास्त
संवैधानिक
हाँ बिल्कुल
की।
की
संस्थाओं सुप्रीम
सही बात है। और आरपी
सरकार आने के बाद,
कोर्ट, अरे
रावत भी यही चीज कह रहे हैं कि 356
नहीं सही कह रहे हैं आप,
भाई
का भी अब कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट इस पर।
शाही जी सही कह रहे हैं, लेकिन जनता
जी
बोलने भी नहीं दो, कौन है डिस्टर्ब कर रहा है,
पार्टी की सरकार आने के बाद चीजें चेंज हुई है,
जी जी जी।
हाँ
कौन डिस्टर्ब कर रहा है?
चीजें
हाँ क्या,
आवाज बहुत, एक तो आवाज साफ।
चेंज हुई हैं। और आपने भी उत्तराखंड में सरकार को बदला था, कोर्ट ने दोबारा उनको मौका दिया और सरकार कांग्रेस की उनको पटल पे जाने को दिया, आपने बर्खास्त करने के बाद भी। तो अब बहुत ही बहुत बड़ा ठीक है, राष्ट्रपति के नाम से चीजें होती है, संसद भी राज्यसभा लोकसभा और राष्ट्रपति से ही बनती है, लेकिन आप उसका मतलब वहां किसी को बैठा के कुछ बहुत बड़ा दुरुपयोग नहीं कर सकते हैं।
हाँ हम्म ठीक है। दयाराम जी क्या कह रहे हैं?
जी, मुझे दूसरे चैनल पे जाना है। मैं यही कहना चाहूंगा, अभी भी समाजवादी के पास समय है, वो हमें बताए अपने घटक दल में रखना है कि नहीं रखना है।
ठीक है ठीक है, बस हो गया, खत्म करता हूँ मैं भी खत्म कर रहा हूँ। हाँ
नहीं, आपके लिए भी समय है, समय सोच लीजिए, क्योंकि नैतिक रूप से यही समय सही है अगर
धन्यवाद।
ठीक है ठीक है ठीक है।
आपको कोई डिसीजन लेना है तो।
आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद इस डिबेट में जुड़ने के लिए। अपना अपना पक्ष। तो देश में राष्ट्रपति का चुनाव है, दो प्रमुख प्रत्याशी दोनों ही तरफ से, एनडीए की तरफ से और विपक्षी दलों की तरफ से खड़े किए गए हैं, यशवंत सिन्हा और द्रौपदी मुर्मू। देखना ही होगा कि ये चुनाव कितना अहम है। हालांकि जो समीकरण बता रहे हैं वो समीकरण के अनुसार कहीं ना कहीं एनडीए ने इसमें काफी बढ़त बनाई हुई है, एनडीए के प्रत्याशी जीतती हुई नजर भी आ रही है, लेकिन लड़ाई आखिरी दम तक लड़ी जाती है और वोटिंग के बाद ही पता चलेगा कि आखिर जीतता कौन है। आज के इस डिबेट में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।